नमस्कार, मीडिया नई सुबह के खास प्रोग्राम Face to Face में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं हमवीर सिंह। आप तो जानते हैं हम कि देश के कोने-कोने में घूमते रहते हैं, उन प्रतिभाशाली लोगों को तलाशते रहते हैं जो समाज के लिए, समाज में रह कर के समाज का भला करना चाहते हैं, समाज का विकास करना चाहते हैं, जिन्होंने जनता ने उनको चुना होता है, मौका दिया होता है। इसी तलाश में हम करते करते आज आ गए हैं केशवपुरम जोन में, जो कि जोगीराम जैन जी यहाँ के ज़ोन चेयरमैन हैं। आइए जानें उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत कब की, कैसे की, किससे प्रेरणा लेकर की और तब से ज़ोन चेयरमैन बने, उन्होंने क्या-क्या विकास कार्य किए हैं, क्या-क्या बड़े-बड़े फैसले लिए हैं। जैन साहब, आपका स्वागत है Face to Face में।
धन्यवाद।
जैन साहब, आपने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत कब की, किससे प्रेरणा लेकर की?
मैंने उन्नीस सौ इक्यानवे में डॉक्टर साहिब सिंह वर्मा जी से प्रेरणा लेके तब मैंने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी।
जी जी।
वही मुझे राजनीति में लाए थे। इससे पहले मैं अध्यापन का कार्य करता था, अध्यापक था।
जी।
उन्होंने ही वॉलंटरी रिटायरमेंट दिलाई और अपने साथ रखा।
जी।
और उनसे मैं इतना प्रभावित हुआ कि हर क्षेत्र में मुझे लगा कि वास्तव में इस पार्टी में विशेष रूप से संघ के मार्ग से पार्टी में जाना और पार्टी में काम करना तब मैंने शुरू किया। उन्होंने जब पहला इलेक्शन एमपी का लड़ा था तब से मैं उनके साथ रहा हूँ। फिर उन्होंने एमएलए का लड़ा, फिर सीएम बने और काफ़ी लंबे समय तक पूरे परिवार के साथ मिलके मैं उनके साथ रहा और उनने उनका व्यक्तित्व जो मैंने देखा उससे मैं काफ़ी प्रभावित हुआ और राजनीति में आया।
जी।
और फिर तब से ही विभिन्न पदों पे रहते हुए आज इस पद पे पहुंचा हूं। शुरू में मंडल में कोषाध्यक्ष रहा, फिर दो बार मंडल अध्यक्ष रहा और इन्वेस्टर सेल का दिल्ली प्रदेश का प्रभारी रहा। उसके बाद अमित शाह जी और मोदी जी की जो हमारी जोड़ी आई, उन्होंने एक ठोस निर्णय लिया कि पुराने किसी भी निगम पार्षद को टिकट ना दे के नए लोगों को साथ में रखना है।
जी।
उस नाते मेरा भी सौभाग्य रहा और मुझे इसके लिए मौका मिला।
मौका मिला। जी।
और मुझे विश्वास था, मैंने बड़े ठोक के डंके की चोट से कहा था कि मेरे सामने कोई भी इलेक्शन लड़ेगा कमला नगर से टिक नहीं पाएगा, और वो बिल्कुल चरितार्थ भी हुआ।
हम्म, वो टिक नहीं पाएगा,
मैं अच्छी वोटों से जीता भी और समाज में पूरे क्षेत्र में आपकी कृपा से काफ़ी काम ठीक रहा।
जी। जी। जोगीराम जैन साहब, आप केशवपुरम जोन के चेयरमैन हैं। आपने चेयरमैन रहते हुए कौन से बड़े फैसले लिए?
निगम पार्षद बनते ही सबसे पहले मुझे शिक्षा समिति का अध्यक्ष बनाया, एजुकेशन कमेटी का चेयरमैन।
जी। जी।
उसके तुरंत बाद मुझे जोन का चेयरमैन बना दिया गया।
जी।
दोबारा फिर अब रिपीट कर दिया। तो मैं ये अपने आप में फ़ख्र है मुझे इस बात का और अपनी पार्टी के लोगों पे जिन्होंने मुझ पे इतना विश्वास किया।
जी।
अदरवाइज़ कोई भी निगम पार्षद पहली बार बन के आता है तो बहुत कम चांसेस होते हैं।
जी।
अब वो मेरे कार्य को देख के ही पार्टी ने ये मुझे दोबारा से फिर मौका दिया है जोन का चेयरमैन बनाने के।
जी।
जहाँ तक अगर मैं जोन की बात करूँ तो ये जो स्कूल है हमारा, ये स्कूल में हमने जो है ना ये कार्यालय बना रखा है।
जी। जी।
जब मैं यहाँ आया तो हालत बड़ी ख़राब थी। सबसे पहले मैंने, आप अंदर आए होंगे अभी तो एक पार्क बना हुआ बहुत बढ़िया, ये पार्क मैंने बनाया, सारा यहाँ का ढांचा चेंज कराया, अलग से पोटा केबिन बनाए, लोगों के बैठने की व्यवस्था करी, एक एक कमरे में जा जा के सबका निरीक्षण किया, देखा, और पूरा स्टाफ जितनी बार भी मैंने वार्ड कमेटी में लेता हूँ हर हफ्ते या पंद्रह दिन में, तो सारे यहाँ के अधिकारी भी और निगम पार्षद भी, अठारह वार्ड है मेरे यहाँ केशवपुरम जोन में, जिसमें पाँच आम आदमी पार्टी के, तेरह बीजेपी के लोग हैं।
जी। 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 जी।
सभी निगम पार्षद और उससे ज़्यादा बढ़ के यहाँ के अधिकारी मेरे वर्किंग से, मेरे काम से सब खुश हैं।
जी। जी।
और सबसे प्रमुख काम, वैसे तो बहुत सारे काम किए मैंने, जो
जी जी। जैसे कि इस वार्ड में क्या मूलभूत समस्याएं थीं आपके आने से पहले, ज़ोन चेयरमैन बनने से पहले, और अभी आपने मुख्य रूप से उन किस किस तरीके से कौन कौन सी समस्याओं का निपटारा किया आप?
हाँ मैं वही कहने जा रहा हूँ कि सब सबसे पहले जो मुख्य रूप से, वैसे तो छोटे बहुत सारे काम कर, करवाए मैंने।
जी जी जी।
सीएसबी नागरिक सर्विस सेंटर, हिंदी में जो बोलते हैं ना नागरिक service centre, CSB citizen service bureau, तो वो हमारे यहाँ नहीं था।
जी। जी। जी।
सभी को अपना जन्म और मृत्यु का प्रमाण पत्र बनवाने के लिए सिविल लाइन जोन या किसी उसमें रोहिणी जोन में जाना पड़ता था।
जी।
किसी को अपना लाइसेंस रिन्यू कराना पड़ता था तो वहाँ जाना पड़ता था, क्योंकि वहाँ से ग्यारह वार्ड और सात वार्ड अलग अलग होके ये जोन बना था अभी तीन साल पहले ही, तो लोगों को बहुत परेशानी होती थी।
जी। जी।
इसके लिए मैं बहुत मेहनत करके काफ़ी लोगों को, सब अफसरों को बार बार कह कह के मैंने सबसे प्रमुख काम जो है वो सीएसबी चालू कराया।
जी।
अब खूब सभी लोगों को कोई दिक्कत नहीं है, सभी की रिन्यूअल यहाँ होता है, प्रमाण पत्र यहीं बनते हैं, और किसी को अगर फी अपने चार्जेस जमा कराने हैं, कन्वर्जन चार्ज जमा कराना है, या कुछ भी कोई काम होता है कॉरपोरेशन के मातहत, वो सब यहीं बैठे बैठे उन लोगों के हो जाते हैं।
जी। जी। स्थानीय विधायक का क्या आपको सपोर्ट मिलता है?
नहीं, स्थानीय विधायक तो मेरे यहाँ कई हैं ना जी, जोन के हिसाब से अगर देखा जाए, जोन के हिसाब से किसी विधायक का कोई सपोर्ट नहीं होता।
जी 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 जी, जोन के हिसाब से। जी जी।
हमारे से कोई रिलेशन है ही नहीं ना विधायकों का, वो तो बल्कि यूँ समझो कि सपोर्ट ना करके नेगेटिव सोच रखते हैं तो ज़्यादातर लोग जो है ना।
जी। निगम पार्षदों का फंड रोका गया दिल्ली सरकार के द्वारा, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए,
क्या कारण मानते हैं, उससे क्या मैसेज आएगा?
वो वो दिल्ली सरकार और उनके केजरीवाल, उनकी मेंटेलिटी ये है कि निगम पार्षदों को, क्योंकि सरकार हमारी है निगम में, बीजेपी की सरकार होने के नाते उनका एक सूत्री कार्यक्रम है कि अधिक से अधिक इनको कितना तंग किया जाए, इनको काम ना करना दिया जाए।
जी। जी। जी।
ये तो आपने सुना होगा कि हर बार पिछले साढ़े चार साल से हमारे ये जो आ, केजरीवाल जी हैं, यही कहते कहते साढ़े चार साल निकाल दिए कि मोदी जी काम नहीं करने दे रहे।
जी।
और हकीकत ये है कि जब से हम ढाई पौने तीन साल से निगम पार्षद बने हैं, हमें काम नहीं करने दिया।
जी। जी।
जितने पैसे हमें मिलते थे केंद्र सरकार से, राज्य सरकार के माध्यम से, वो सारे पैसे ये रोक के बैठे हैं।
जी।
उत्तरी दिल्ली नगर निगम के बत्तीस सौ छत्तीस करोड़ रुपए और पूरे निगम के बानवे सौ पचानवे करोड़ रुपए लेके बैठे हैं।
जी। जी।
अगर वो आज हमें देता तो हम कितना डेवलपमेंट का काम कर सकते थे, ये आप सोच नहीं सकते। और सारा काम इसकी वजह से ही जो है रुका हुआ है, जिसकी वजह से हम काम नहीं कर पा रहे।
आपके सामने सर ये चुनौती अभी विधानसभा के चुनाव आ रहे हैं, वो किस तरीके से आप कौन से प्रमुख मुद्दों के साथ चुनाव चुनाव में लड़ेंगे और आपके जी।
जो अभी वो कर रहा है ना पिछले तीन चार पाँच महीने से, मैं इसको बिल्कुल भी चुनौती नहीं मान रहा।
जी। जी।
दिल्ली की जनता बहुत समझदार है, उनको, हाँ मैं वही कहने जा रहा हूँ, सड़सठ सीटें तो देखिए सभी लोग जानते हैं, काफ़ी अरसे से दिल्ली में कांग्रेस या बीजेपी दो ही पार्टियों का राज रहा है।
जी, जैसे कि सड़सठ सीटें आ गई उनकी। जी। कैसे आगे, क्या मानते हैं आप? जी। जी। जी।
कांग्रेस क्या करती थी, बीजेपी वाले क्या कर रहे थे, लोग थक चुके थे सबसे।
जी।
हकीकत बात यह है, हर आदमी एक नया चेहरा देखना चाह रहा था।
जी जी। जी।
दूसरे अन्ना हजारे जी ने जो शुरुआत की वो वास्तव में सबके लिए सराहनीय थी।
जी।
मुझे पक्का ध्यान है कि अन्ना हजारे जी का जो आंदोलन चला उसमें 80 परसेंट लोग बीजेपी के लोगों ने साथ दिया।
हम्म हम्म। जी।
हम खुद झंडा लेके जो है ना अपने क्षेत्र में उनके नारे लगाते हुए चले, खूब बड़ी मेहनत की हमने।
जी।
और ये सब सोचते थे कि अन्ना हजारे जी जो है ना निस्वार्थ भाव से पब्लिक की सेवा के लिए और लोगों के कल्याण के लिए आए हैं।
जी। जी जी।
और दिमाग में सबके यही था कि ये पार्टी है ही नहीं, ये तो एक सामाजिक कार्यकर्ता है, कौन नहीं जानता था उनको।
जी। जी।
उसी नाते सब उनके साथ जुड़ते चले गए।
जी।
और वो मंच पे भी उनके सभी आदमी कसम खाते थे कि हम राजनीति से।
दूर रहेंगे।
और ये जो केजरीवाल जी जो मुख्यमंत्री बने हैं, इनके तो डायलॉग सुनने लायक होते थे, कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था कि वो इस कदर आके जो है ना दिल्ली में दिल्ली में पार्टी बनाएगा और झूठ का एक पुलंदा, मतलब जिसका वज़न के नीचे दब जाएगा थोड़े दिनों के बाद, ये इतनी झूठ बोल बोल के बोल बोल लोगों लोगों को गुमराह करेगा।
जी। हम्म। जी, पार्टी बना लेंगे। जी। जी।
अभी तीन चार महीने में जो इतने सब्ज बाग दिखाए हैं लोगों को, इतने बिजली पानी, महिलाओं का ये कैमरे लगाना, ये साढ़े चार छः महीने में करने हैं।
जी। जी।
सब जानते हैं कि केवल एक सूत्रीय उद्देश्य है उसको कि लोगों को बहकाया जाए।
जी। हम्म।
जैसे बच्चे कई बार होते हैं ना जी, एग्ज़ाम के दिनों में दो महीने, फिर एक महीना और फिर पंद्रह दिन दस दिन बहुत मेहनत करके पढ़ाई कर लेते हैं, वो सारा का सारा फिर जाते उंगल देते हैं।
हम्म। जी जी। जी जी।
वही स्थिति इसकी है।
जी। अभी अनऑथराइज कॉलोनियों को रिकॉग्नाइज किया गया है आदरणीय मोदी जी के माध्यम से, तो लेकिन आम आदमी के केजरीवाल साहब के बड़े बड़े होर्डिंग देखे हुए हैं कि वो कहते हैं कि कच्ची कॉलोनियों में खूब किया विका, विकास, तो आप इस पर क्या कहना चाहेंगे?
<laughs> देखिए, कहने के लिए तो बहुत कुछ है, कच्ची कॉलोनियों के बारे में पिछले सत्रह साल से लोग तड़प रहे हैं।
जी। जी।
कांग्रेस ने खूब जोर लगा लिया, मुफ्त में सर्टिफिकेट बांट दिए, कह दिया कि हमने जो है ना ये आपको मालिकाना हक दे दिया।
जी।
उसके बाद केजरीवाल पहले दिन से कहता आया, दो साल पहले हमारी केंद्रीय सरकार ने उनको बुला के कहा कि इसके नक्शे बना के दे दो हमारे को, इसकी मैपिंग कर दो, उसके कान पे जू नहीं रंग की और दो साल का टाइम मांग लिया उसने।
जी। जी जी।
हर बार यही कोशिश करता रहा टरकाने की, कुछ नहीं किया।
जी।
तो फिर केंद्र सरकार ने जब मोदी जी ने आज से दो तीन महीने पहले जब ये घोषणा की, जब हमारे सौ दिन होने वाले थे मोदी जी के, कि मैं दो महीने के अंदर अंदर इन कच्ची कॉलोनियों को पास करा दूंगा, तो हम लोगों को भी और पब्लिक को भी ये विश्वास हो गया कि अब हमारी कॉलोनी जो है ना वो पास हो जाएगी।
जी। जी। जी जी। जी।
कि जो मोदी जी जो कहते हैं ना वो करते हैं, बिल्कुल ये सारी दुनिया जानती है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी वो करते हैं। जी। जैसे कि अभी धन्यवाद रैली भी का आयोजन किया गया था, तो उस पर भी आप क्या कहना चाहेंगे? दिल्ली की जनता ने उनको धन्यवाद रैली में।
हाँ, धन्यवाद इसी चीज़ का तो किया है ना जी।
जी।
सबसे पहले उन्होंने घोषणा करी, उसके बाद संसद में पास कराया, लोगों का विश्वास हो गया।
हम्म हम्म। जी।
उसके बाद एलजी ने जो जो मुकदमे डाल रखे थे जिन अनऑथराइज कॉलोनी वालों के ऊपर, सारे वापस ले लिए और अब इसकी रजिस्ट्री करने का रास्ता भी खोल दिया।
जी जी। जी।
कानूनी दृष्टि से एक एक स्टेप ईमानदारी से उठाते हुए आगे चल रहे हैं, कहीं भी कोई कमी ना रह जाए कि फिर कोर्ट में चले जाएं लोग या कुछ और करें, बिल्कुल उसी ढंग से इस कॉलोनियों को पास करने में लग रहे हैं।
जी। जी। जी।
और अभी जल्दी ही जो है ना लोगों की रजिस्ट्री भी शुरू हो जाएगी।
जी।
नहीं तो दिमाग में ये था कि लाखों रुपए लेंगे रजिस्ट्री कराने के, ये करेंगे, एक हज़ार दो हज़ार में रजिस्ट्री करके दे रहे हैं, और क्या चाहिए।
जी। जी जी जी।
कहीं भी इसका कोई योगदान रहा इसका केजरीवाल का? और अभी भी इतने बड़े बड़े होल्डिंग लगा के, इतने बड़े बड़े अखबारों में ये दे के वो जो कह रहा है तो लोग सब समझते हैं कि ये कुछ नहीं इसने करना है, लोगों को लॉलीपॉप देना है हर काम में।
जी। जी। खूब किया। जी जी।
और बिल्कुल ये हकीकत मैं आपको बता रहा हूँ, दिल्ली का खजाना इसने खाली कर दिया।
जी।
ये पाँच लाख रुपए का काम कराता था एक गली में, दस लाख रुपए के अटैचमेंट देता था, अखबारों में बड़े बड़े पूरे पूरे पेज के अटैचमेंट देता था।
जी। जी।
तो पूछे कोई इससे पैसा किसका है?
जी जी।
जो हमारे बच्चे, हमारा परिवार, आप लोग सभी लोग टैक्स पे करते हैं, तो क्या ऐसे लुटाने के लिए वो जो काम मान लो अगर अटैचमेंट ही करना है दस बीस हज़ार में भी हो सकता था, लोगों को जानकारी, तू पाँच लाख रुपए की पानी की लाइन डलवा रहा है, पाँच लाख रुपए का सारा का इसका बिल है और बीस बीस लाख रुपए का अटैचमेंट दे रहा है, तो लोग क्या समझते नहीं क्या इन बातों को?
जी जी। जी। जी जी।
पैसा ऐसे लुटा रहा है जैसे तो अपने घर से लेके आया था ये ये सब समझते हैं लोग बाग।
जी।
आप ये देखो ना, पाँच सौ स्कूल खुलवाऊंगा मैं, बीस कॉलेज बन,
जी हाँ, लेकिन जनता कुछ कहती है कि स्कूलों में उन्होंने इस बार बहुत सुधार किया है, शिक्षा का स्तर बढ़ा है, इस बात पे आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं मैं वही बताने जा रहा हूँ आपको, स्कूलों में जो उन्होंने स्कूलों की हालत की है, वो एक लिपस्टिक बिंदी लगा के उसको चमकाया है, नो डाउट।
जो दिल्ली के सरकार के अंडर में आते हैं स्कूल। जी। जी जी जी।
एक एक कमरे की रेनोवेशन में अट्ठाईस लाख रुपए खर्च करना कोई भी चमका देगा।
जी।
हमारे कॉरपोरेशन के स्कूल में डेस्क की भी दिक्कत रहती है, लकड़ी के डेस्क उसको लेने में भी जो है ना पैसे के अभाव में दिक्कत रही।
जी। जी।
हमने इनके यहाँ स्कूलों में जाके देखा गोदरेज के डेस्क मंगा रखे हैं।
जी जी।
और बाहर इतनी बढ़िया बढ़िया बिल्डिंग को जो है ना चमका दिया। अंदर का रिजल्ट देख लो आप, पहले से डाउन है ये रिजल्ट उनका।
जी जी। जी जी।
जो दसवीं का बारहवीं का जो पीछे भी रिजल्ट आए हैं वो पहले से भी डाउन है, पढ़ाई बिल्कुल जीरो हो गई है, केवल ऊपर की लीपा पोती रही है और उसी का ढंडोरा पूरे विश्व में पीटता हुआ कि मैंने एजुकेशन को बहुत ज़्यादा किया है।
जी। जी। निगम पार्षदों का फंड रोका गया है, ऐसा पहली बार ऐसा हुआ है, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे, क्या कारण मानते हैं आप?
मैं शीला दीक्षित जब तक रही उसने कभी निगम का पैसा नहीं रोका।
जी। जी।
ये हम पीछे भी तारीफ़ करते हैं। हाउस में जब हमारी बहुत बहस होती है तो आम आदमी पार्टी के लोग खूब बोलते हैं, खूब बात करते हैं, हम कांग्रेस के लोग भी बैठे होते हैं, उसने कभी पैसा नहीं रोका।
जी। हम्म। जी।
ये जब से आया केजरीवाल, इसका एक सूत्री कार्यक्रम है कि मैं इसमें पैसे ना दूं और सारे इसको ये फ़ायदा था कि इसके विधायक जो है ना वो पैसा लगा रहे थे।
जी। जी, इससे इनको क्या फ़ायदा होगा सर? जी।
अब हमारा ये कमला नगर का क्षेत्र है, वहाँ के एमएलए को 10 करोड़ रुपए सभी एमएलए को इन्होंने दिए, इसके साथ साथ और ऊपर कोई सीएम फंड से कोई किसी से, मतलब 20-20 करोड़ रुपए एक एक एमएलए को मिले।
हम्म। हम्म। जी जी। जी।
वो तो कराएगा ना काम, फिर हमें भी हमें भी उनको कह के काम करवाना पड़ता है।
जी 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 बिल्कुल। जबकि निगम पार्षद जनता से जुड़े हुए होते हैं, गली मोहल्ले से एकदम करीब होते हैं जनता के वो, और उनके द्वारा फिर विकास में अवरोध उत्पन्न हो रहा है इससे।
हम विकास कर ही कहाँ पा रहे हैं, मजबूरी है ना ये हमारी।
जी।
लोग हमारे से पूछते हैं कि ये गली क्यों नहीं बन रही, यहाँ पे जो है ना टॉयलेट क्यों नहीं है।
जी।
हम ये बात कह कह के भी थक चुके कि हमारे पास फंड नहीं है।
जी।
अब इसने
ऐसी स्थिति में सर कुछ विकास को करने के लिए फिर आपने क्या सहारा लिया, किसका सहारा लिया, सांसद निधि से?
देखिए ज़्यादातर तो ज़्यादातर तो क्या है कि हमारे एमपी के फंड से जो है ना उसमें भी एक लिमिटेशन है, नया काम ही करवा सकते हैं उनके फंड से, हम पुराने काम को ठीक नहीं करा सकते।
जी जी। जी। जी।
एक सड़क है मान लो टूटी हुई है, हम उनके फंड से सड़क नहीं बनवा सकते।
हम्म हम्म। जी।
अगर नई डेवलपमेंट करनी है तो करवा सकते हैं।
जी जी।
उसी नाते मैंने कमला नगर में अपने वार्ड में, मैं अभी वही देख रहा था, कम से कम नौ ओपन जिम पार्कों में लगवाए हैं, आठ प्ले स्टेशन लगवाए हैं और 18 मैंने हाई मास्क लगवाई है और बत्तीस जो है ना छोटे पोल लगवाए हैं।
हम्म। जी।
ये तो एक छोटा सा मैं उदाहरण दे रहा हूँ आपको, जो केवल हमने एमपी के फंड से ही करवाए हैं काम ये इतना।
जी। जी जी। जी जी।
कहीं और जो छोटे मोटे काम थे, कहीं मान लो नई लाइन डलवानी थी या और इस तरह के जो काम थे, वो सब हमने अपने एमपी को रिक्वेस्ट करके उनसे फंड लेके वो काम तभी इतने करवाए हैं।
हम्म। जी।
या एजुकेशन के कराए हैं, एजुकेशन का फंड हमें मिलता रहा प्लान हेड में जो है ना, एजुकेशन के स्कूलों का हमने थोड़ा बहुत जो काम कराया है उसमें पैसा लगाया है।
जी। जी।
बाकी और इसके अतिरिक्त जो अपने फंड से हमें कॉरपोरेशन से जो फंड मिलता था निगम पार्षद का, अब आप अंदाज़ा लगाइए 25 लाख रुपए एक साल में मिलते हैं।
हम्म हम्म।
एक मान लो 20 मीटर की कोई रोड बनवानी हो 10 फुट चौड़ी, तो 25 लाख रुपए उसका भी उससे ज़्यादा बनता है सर।
जी। खर्चा हो जाता है। जी जी।
तो कहाँ से काम करवाएंगे?
जी। केंद्र सरकार के पांच बड़े फैसलों के बारे में आप क्या बताना चाहेंगे दर्शकों को, अभी जो हाल ही में लिए हैं सरकार ने?
देखिए केंद्र सरकार के तो पाँच क्या क्या पचास गिनवा लो आप।
जैसा कि धारा 370, पैंतीस से राम मंदिर, ट्रिपल तलाक।
सबसे पहले ये ये सारे ऐसे काम हैं, चाहे नोटबंदी से शुरू करके अगर आज कोई भी, मैं कहीं भी बोलता हूँ, भाषण देता हूँ, बात करता हूँ, तो सबसे पहले लाल किले पे मोदी जी ने जो भाषण दिया स्वच्छता के बारे में, महिलाओं की सुरक्षा के बारे में और टॉयलेट के बारे में।
जी। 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 जी।
जब टॉयलेट के बारे में वो बोल रहे थे तो लोग मजाक उड़ा रहे थे, अरे देश का प्रधानमंत्री यहाँ खड़ा होकर जो है ना टॉयलेट के बारे में बोल रहा है।
जी। हम्म। जी।
लेकिन वो गरीब परिवार से आया हुआ व्यक्ति, उसको सब पता है कि कहाँ किसको कितनी परेशानी है।
जी।
आज अपने आप सोचो आप, एक महिला नई शादी होकर गांव में जाती है, उसके साथ क्या स्थिति बनती है।
जी। जी बिल्कुल, टॉयलेट होना ज़रूरी है।
तो ऐसी ऐसी चीज़ों को छांट छांट के जो उन्होंने मन में ठाना उसको उन्होंने करके दिखाया।
जी।
हम लोगों को ये समझाता है कि जिस चीज़ के बारे में हम सोच भी नहीं सकते ना, वो सोचने के साथ साथ उसको करके दिखा देते हैं।
जी जी। जी।
महिलाओं के बारे में अगर ये देखा जाए तो ट्रिपल तलाक के मैटर में सारी मुस्लिम महिलाएं कितना प्रताड़ित हो रही थी, वो ज़िंदगी उनकी दूभर हो रही थी।
जी। जी जी।
इतना ठोस स्टेप उठाना कि मुस्लिम महिलाओं को उनको ये हक दिलवाना और इसके लिए कहाँ तक जाना,
हम्म। जी, महिला सशक्तिकरण का ये मुख्य उदाहरण है।
इससे इससे बड़ा क्या हो सकता है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, हरियाणा की क्या एवरेज थी बेटियों के बारे में?
जी। जी।
जब से उन्होंने ये नारा दिया उसमें अब हरियाणा जैसे इलाके में ही पुरुषों की संख्या जो है ना कम हो गई है, कम हो गई है और महिलाओं की ज़्यादा हो गई है।
हम्म। हम्म। जी। ज़्यादा थी। जी।
तो ये ये चीज़ें कहाँ से सोच के आई? उसके बाद ट्रिपल तलाक के बाद जो है ना धारा 370 में क्या लोग डरा रहे थे, और ये आग लग जाएगी जम्मू कश्मीर में, सारे भारत में ये हो जाएगा वो हो जाएगा।
हम्म। जी जी। जी।
मतलब आप उनकी सोच देखो, सारी चीज़ों को पहले ही सोच समझ के ऐसा करके काम किया कि एक भी कोई मौत नहीं हुई, कोई मरा नहीं, कोई एजिटेशन नहीं हुआ।
जी जी।
मतलब शांतिप्रिय ढंग से उन्होंने किया।
शांति प्रिय इसका हो गया सारा। हम्म।
सर्जिकल स्ट्राइक ले लो, मतलब कितनी चीज़ें गिनवाएं हम आपको।
जी। जी जी।
अगर मान लो केंद्र सरकार की बातों को देखा जाए तो उसी का रिजल्ट था कि मोदी जी को इतना बड़ा बहुमत मिला, इतनी सीटें लेना, तो लोगों ने आंखें बंद करके, जैसे दिल्ली में केजरीवाल को लोगों ने आंखें बंद करके सड़सठ सीटें दिलवाई, हम देख के हैरान थे ये हो क्या रहा है ये।
हम्म हम्म। जी जी। बहुत बड़ी बात। जी। हम्म। जी जी।
वो खुद भी नहीं सोच सकता था, कोई भी नहीं सोच सकता था।
जी।
पब्लिक ने इतना प्यार दिया, उसका प्यार का जो उसने गलत प्रयोग किया।
जी।
मोदी जी को पाँच साल इतना प्यार दिया, उन्होंने करके दिखाया और दोबारा उससे ज़्यादा मौका मिला।
जी, उनको दोबारा भी मौका मिला। जी जी।
आप ये सोचो ना, डेवलपमेंट की बात को अगर लें, आप रोड जो है ना, रोड बनाने का जो काम है, 20 किलोमीटर डेली रोड बनाना, आप सोच सकते हैं कितना डेवलपमेंट है।
हम्म। जी। जी जी।
और समुद्र के रास्ते से ट्रांसपोर्ट शुरू करना, गंगा को साफ कराना, मतलब कोई सीमा ही नहीं है डेवलपमेंट की।
जी। सीमा ही नहीं है। जी जी।
अठारह हज़ार गांव में बिजली पहुंचाने का टारगेट रखा था,
जी।
टाइम से पहले ही अठारह हज़ार गाँव में बिजली पहुंचा दी उन्होंने।
जी, पहुंचा दी जी।
एक भी गांव पूरे हिंदुस्तान में ऐसा नहीं है जहाँ पे बिजली नहीं है।
जी जी। मीडिया नई सुबह के माध्यम से आप अभी विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं दिल्ली में, आप जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे सर?
देखिए, हम तो यही मैसेज देना चाहेंगे, सबसे पहले तो राष्ट्रीय स्तर पर एक पार्टी के नाते, मोदी जी जैसे प्रधानमंत्री के नाते, अमित शाह जैसे गृह मंत्री के नाते जो इतने ठोस निर्णय ले सकते हैं, तो दिल्ली के लिए भी उनके निर्णय यही होंगे।
जी। जी। गृह मंत्री। जी। जी।
दिल्ली के बारे में भी वो वही सोचेंगे और दिल्ली के बारे में भी वैसे ही काम करेंगे।
जी।
अब दिल्ली में जो डेवलपमेंट है वो बिल्कुल जीरो है।
जी।
पिछले पाँच साल में एक भी कॉलेज नहीं बना, एक भी स्कूल नहीं बना। ये जो कैमरे शैमरे जो लगाए जा रहे हैं वो भी अभी लग रहे हैं, सारे काम अभी हो रहे हैं।
जी।
और दिल्ली के खजाने को बिल्कुल जीरो कर दिया, मुफ्त में बांट बांट के लोगों को गंदी आदत डाल दी, तो लोगों को आदत ही ऐसी पड़ गई।
जी। जी। वैसे भी मार्च तक है सारी मार्च।
महिलाओं में तो हाँ मार सके, उनको पता है ना कि मैंने आना नहीं है, पूरे हाथ पैर मार रहा है, पूरी कोशिश कर रहा है।
जी। जी।
जब डूबता हुआ आदमी जैसे हाथ पैर मारता है ना, उसकी स्थिति बिल्कुल ऐसी हो रही है।
जी जी।
मैंने बहुत सारी महिलाओं से बात की है, जब इन्होंने फ्री में जो है ना ये किया था अपना बस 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 यात्रा का, मेट्रो में भी इन्होंने शुरू की तो जूते मारे लोगों ने, मेट्रो वालों ने तो वैसे मना कर दिया।
हम्म। बस यात्रा। जी। जी। जी।
बसों में बहुत सारी महिलाएं बैठते हुए भी टिकट लेके बैठी हैं और उन्होंने अपने वक्तव्य दिया है कि हम क्यों हरामखोरी पे आए हैं, हम क्यों मुफ्त में सैर करें, वो हमारे को मुफ्त में क्यों ले जा रहा है।
जी। जी।
ये एक खुदगर्जी खुदादिली वाली बात है, उन्होंने अपने बात को रखा है।
जी।
तो ये मुफ्त वाला हिसाब जो है ये नहीं समझ में आता।
हम्म।
हाँ, वास्तव में उसमें भी एक सिलेक्शन होनी चाहिए। कोई बहुत गरीब आदमी है, हैंड टू माउथ है, उसके पास खाने के भी दाने नहीं है, ये नहीं है, उसकी हेल्प की जा सकती है।
जी।
ये तो पैसा लुटा रहा है, जितना पैसा विज्ञापन में तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए खर्च किए इसने विज्ञापन में, अगर इसको डेवलपमेंट में लगाता दिल्ली की और सब कामों में लगाता, मैं तो कह रहा हूँ कारपोरेशन को देता, हमारे सारे काम रुके पड़े हैं कारपोरेशन के।
जी जी। जी। जी।
सफाई में हम जो है ना अपने सफाई कर्मचारियों को कैसे बहका के पुचकार के सम, सम, कई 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 तो बेचारे जो है ना दो दो महीने तक उनको भी तनख्वाह नहीं मिलती, सारा पैसा रोक के बैठा रहता है।
काम निकाल रहे हैं। जी।
बड़ी रिक्वेस्ट कर करके वह हमारे सफाई कर्मचारी भी काम करते हैं। अभी का एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको,
जी।
डेंगू के लिए हमारे कर्मचारियों ने, कॉरपोरेशन के कर्मचारियों ने जी जान लगाई।
जी।
तीन महीने मैं खुद साथ खड़ा होके मैंने फोगिंग कराई, स्प्रे करवाया, घर घर जाके दवाई छिड़कवाई, ठीक है।
जी।
जब बिल्कुल नियंत्रण में आ गया डेंगू, सब कुछ हो गया, तो अखबार में बड़े बड़े विज्ञापन दे के दस मिनट, दस घंटे, दस बार, मतलब क्या ये खूब इसकी हमने हाउस में आम आदमी पार्टी के लोगों को बताया, अलग से इसका एक हमने हाउस चलाया कि देखो ये क्या मतलब मुफ्त की बाबा लूट रहा है।
हम्म। जी। पानी हम्म। हम्म हम्म। जी। जी।
लोगों में बड़ा रोष था इस चीज़ का हमारे कर्मचारियों में कि सारी मेहनत तो हम कर रहे हैं, ये खाली अखबार में अटैचमेंट देकर इसका विज्ञापन का फ़ायदा उठा के और लूट रहा है लोगों को और बहका रहा है कि हमने डेंगू ठीक करा दिया, एक भी मौत नहीं हुई, ये नहीं हुआ।
जी। जी। जी जी।
बोले ये एक्चुअल में इसकी आदतों से, इसके काम से सब परिचित हो गए हैं कि ये कैसे काम करता है।
जी।
इसके सारे विधायकों को ले लो, आधे विधायक तो करप्ट हैंगे, जिन्होंने जो है ना मतलब जो हम कल्पना नहीं कर सकते ऐसे ऐसे जो है ना काम करे उन्होंने कि आगे क्या काम करेंगे।
जी। जी।
और अब तो फूल के ऐसे सारे कुप्पा हो गए बिल्कुल एकदम, खा खा के खा खा के सबकी हालत ख़राब है जी बिल्कुल अब।
जी। जी। आप कुछ कुछ शब्दों में दिल्ली की जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो आपको देख रहे हैं, अभी वोट इलेक्शन आने वाले हैं, क्या अपील करना चाहेंगे आप जनता से?
देखिए, मैं तो दिल्ली की जनता से ये कहूँगा कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती।
जी।
आप लोगों ने जाने अनजाने जैसे भी इसको इतना बड़ा बहुमत दिया, सड़सठ सीटों दे के इसको बैठाया, लेकिन इसने जो किया दिल्ली वालों के साथ, दिल्ली अगले 10 साल 15 साल उभर नहीं पाएगी जिस कदर से इन्होंने किया।
जी। जी। जी।
दूषित पानी पिलाया लोगों को, सफाई की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, और ये अनऑथराइज कॉलोनियों के लिए कुछ नहीं किया, गांव वालों के लिए कुछ नहीं किया।
जी।
अभी मैं देख रहा था कुछ दिन पहले ही इन्होंने गांव के जो वो रेट जो बढ़ाए हैं उसके सर्कल रेट, बताओ एकदम से क्या उसको लगा कि दो, दो, दो करोड़ रुपए।
जी, सर्कल रेट। जी।
मैं सोच नहीं सकता था अचानक इसको एकदम क्या मतलब ये ढूंढ रहा है कोई कोई चीज़ों को।
जी।
वकीलों का अलग से जो है ना, अभी पाँच सात दिन पहले वकीलों को घेरने के लिए उनको कहा कि हम तुम्हारे को जो है ना ये चैम्बर दे देंगे, हम ये कर देंगे वो कर देंगे।
जी।
आखिर किस किस को खरीदेगा ये?
हम्म। जी जी जी।
मतलब दिल्ली की जन, दिल्ली की जनता सब जानती है और इसको जो है ना सब सबक सिखाने के लिए तैयार बैठे हैं।
चुनावी स्टंट। हम्म। जी।
मैं तो दिल्ली की जनता से यही अपील करूँगा कि सोच समझ के जो केवल क्षणिक लोभ के लिए अपनी इतनी कीमती वोट का दुरुपयोग ना करें।
हम्म। जी। जी।
अच्छे आदमी को चुनें, अच्छी पार्टी को चुनें, और जो भारतीय जनता पार्टी जो काम कर रही है, जो कर सकती है, वो कोई नहीं कर सकता।
जी।
कांग्रेस की हालत तो आपने देख ली है।
जी।
हमारे, मैं नहीं नाम लेना चाहता था कि राहुल गांधी जी जो है ना जो काम कर रहे हैं और बाकी लोग जो कांग्रेस के जो काम कर रहे हैं और ऐसे आम आदमी पार्टी के जितने भी एमएलए हैं जो काम कर रहे हैं वो सबको पता है। तो इसलिए सोच समझ के अपने वोट का सदुपयोग करें, एक अच्छी पार्टी को लाएं, अच्छे व्यक्तित्व को लाएं, अच्छे नेता को लाएं, ताकि वो कम से कम हर समय आपके साथ खड़ा हो और पूरा डेवलपमेंट करें। डेवलपमेंट ही इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और नहीं तो दिल्ली जो है ना प्रदूषण का नाते जो है ना पूरा गैस का चैम्बर बन जाएगा। लोग यहाँ से घर से निकलना पसंद नहीं करेंगे, दिल्ली छोड़ के भागने की कोशिश करेंगे, नहीं तो यहाँ दिल्ली में रहना मुश्किल हो जाएगा अगर आपने इसमें परिवर्तन नहीं किया तो।
नहीं किया। जी सर, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया।
तो ये थे आज के हमारे खास मेहमान जोगीराम जैन जी, केशवपुरम जोन से चेयरमैन। इन्होंने हमें डिफरेंट डिफरेंट मुद्दों पर बात की, हमसे विकास कार्यों को गिनाया और दिल्ली सरकार के जो कार्य हैं उनको उनको ऊपर भी टिप्पणी, तीखी टिप्पणी की। फिर आऊँगा नई आवाज़ के साथ, नई पहचान के साथ। देखना ना भूलें face to face.